आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा आपके सभी मैठ्स केमिस्ट्री फिजिक्स और बाईलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की वोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सेलीशन पाओ डाउनलोड नाउ घ्लोगास दिसकों सब्सक्राइब कहरा हैं कि इमेजीन एटम मेंड अफ्रोत्र यंडव कंड रहा है यहांपे कहरा है यह 1 और तो है और यह झाल और मास जो है ना इलक्ट्रोन के मास के डबल है और चार्ज सेम है तो बोल रहा है कि इसके बाद क्वेश्चन में बोल रहा है कि अपलाई दा बोर मॉडल कंसीटर दा पॉसिवर ट्रांजिशन ऑफ इस हाइपोथेटिकल पार्टिकल तुद फर्स एक्साड़ेड लेवल ता लॉ इन इस इक्वल टू क्या होता है इन हाइड्रोजन एटम ठीक है इन का वेल्यू क्या होता है इन इस इक्वल टू क्या होता है यह होता है माइनस आर एट सी अपॉन क्या होता है एन स्क्वाइर क्या है यहाँ पे रिटबर कॉंस्टेंट एच प्लंक कॉंस्टेंट सी स्पी एलक्ट्रोन देखे यहां पर M क्या है माश ओफ एलक्ट्रोन होता था एलक्ट्रोन ठीक है ना here the electron has been replaced by the particle whose mass is double of an electron यहां पर जो है क्या कर रहा है कि electron को जो है है replace कर दे रहे हैं एक hypothetical पार्टिकल से जिसका कि अगर mass electron का mass M है तो इसका mass कितना है 2M है clear है इसका mass कितना है 2M है so हम यहां पर कह सकते हैं कि energy जो है energy कितना हो जाएगा EN is equal to कितना हो जाएगा minus 2RHC upon H square हो यहां पर N square यह N है मैं भी confuse कर रहा हूँ अपना N को देख करके ठीक है यहां पर भी तो N था और यहां पर भी N square है ठीक है इतना हो जाएगा तो longest wavelength lambda maximum कितना होगा जबकि minimum energy minimum होगा energy is equal to क्या होता है SC upon lambda होता है जो आप lambda max की बात करेंगे तो energy कितना होगा minimum होगा energy minimum का होगा जब photon विल क्या होगा क्या होगा यह corresponding the transition particle from N equal to 3 to N equal to 2 में होगा यानि कि 3 to 2 होगा तो यहां पर एकदम minimum होगा तो हम यहां पर कह सकते हैं Hc upon lambda max is equal to e3 minus e2 which is equal to r hc into 1 upon 2 square minus 1 upon 3 square ठीक है यहां पर अगर आप calculate करेंगे इसको calculate करेंगे तो lambda max कितना होगा lambda max is equal to 18 upon 5 r आ जाता है clear है अब दिखिए यहां पर मैं एक चीज़ आपको और बता हूँ energy का जो होता है ना formula जो होता है यहां पर energy का जो formula होता है e is equal to होता है ठीक है minus m e के power 4 upon 8 epsilon 0 square h square into 1 upon n square होता है तो यहां से आप देख सकते थे energy proportional to m होता था इसलिए यहां पर मैंने लिखा था energy proportional to m के मैं directly लेकिन आपको अगर यह formula याद है तो आपको पता यहां पर लग जाएगा ठीक है तो यहां चन नहीं हमारा जो इस case में correct option होगा clear है क्लासिक्स से ट्वेल से लेके meet IIT जेही means और advanced के लेवल तका स्मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप यह वाट्साप कीचे अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर झालोट कीचर्वश पर वाट्सो चार्सो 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 चार्स।